कच्चा किला विटामिन तथा खनीज का उच्च स्रोथ है कच्चे केले की सबजी काफी पौश्टिक होती है तथा इसके सेवन से दस्ट तथा पेचिश में भी लाब होता है केले की सबजी बहुत कम तेल में बनानी चाहिए लौकी में सभी प्रकार के प्रोटीन तथा विटामिन्स पाए जाते हैं लौकी के सेवन से शरीर में कोलिस्ट्रॉल के मात्रा कम होनी लगती है तथा रिदय संबंधी बिमारियों से हमारा बचा होता है ये रिदय को शक्ति प्रदान करती है चने की दाल शारीरिक स्वास्ति के साथ साथ सौंदर ये भी बढ़ाती है इसमें प्रोटीन, कैल्शियम, आइरन, रेशे तथा विटामिन्स आदी पाए जाते हैं इसका सेवन रक्ताल पता, कब्ज, मदुमेह तथा पीलिया आदी रोगों में लाबकारी होता है अंगूर का सेवन आखों के लिए लाबकारी है तथा ये रक्त में कमी को दूर करता है अंगूर में विटामिन A, B, तथा C, मैंगनेशियम, पोटेशियम, आइरन, तथा फॉस्फोरस आदी पाए जाते हैं जो शरीर को स्वस्थ रखने हे दू आवश्यक हैं अंगूर को स्वस्थ रखने हैं